दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ oppo a15s में आप यहाँ पे smart sidebar की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो smart sidebar आपका इस टाइप से आ जाता है और गॉट it कर देंगे तो यहाँ पे आपका इस टाइप से smart sidebar आ जाता है, जिसे आप यहीं से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर ऐसे ऑन करके आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं या फिर फाइल मैनेजर, कैलकुलेटर या फिर एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस टाइप की सेटिंग अगर करनी है तो इसके लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करना है, आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा यहाँ पे कन्वीनियंस टूल्स का। आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको smart sidebar का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपका ऑन है, बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ होता है तो यहाँ से ये आपको छोटा सा टैब देखने को नहीं मिलता है। ऑन कर लेंगे तो यहाँ पे आपको साइड में एक छोटा सा टैब देखने को मिलेगा, जिसे आप नीचे स्लाइड करके कहीं पे भी पोजीशन चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी कैसी होनी चाहिए इसकी, इस टाइप के होनी चाहिए, बहुत कम दिखना चाहिए या फिर ये ज़्यादा दिखना चाहिए या फिर इतना, तो ये आप देख लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे हाइड भी कर सकते हैं इसको, फुल स्क्रीन ऐप पे ये हाइड हो जाता है ये आपका साइड बार, ठीक है, जब आप फुल स्क्रीन करते हैं तो एप्लीकेशन के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे ऐसे स्लाइड करेंगे तो आपका smart sidebar आ जाएगा। अगर आपको हटाना है तो हटा सकते हैं, तब यहाँ पे आप स्लाइड करने पे ये नहीं आएगा। अब यहाँ पे इसकी सेटिंग करनी है तो इसके लिए आप यहाँ पे ऑन कर लेंगे और एडिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप ये चीज़ें हटा भी सकते हैं और इनमें से कुछ चीज़ें डाल सकते हैं इसके अंदर। तो मैं यहाँ पे क्या-क्या रखना चाहती हूँ, कैलकुलेटर नहीं रखना चाहती तो कैलकुलेटर को हटा दूँगी। अगर कैमरा रखना चाहते हैं तो कैमरा पे क्लिक कर लेंगे तो कैमरा ऐड हो जाएगा। और इसके बाद क्लॉक रखना चाहते हैं फिर क्रोम, तो क्रोम को ऐड कर लेंगे। इसी टाइप से आप यहाँ पे जितनी इतनी बड़ी लाइन होती है ना, इसको आप ऐड कर सकते हैं। फिर अपने हिसाब से स्क्रॉल अप स्क्रॉल डाउन करके इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे बैक कर देंगे और यहाँ पे जब स्लाइड बार साइड बार खोलेंगे तो यहाँ पे आपको ये एप्लीकेशन देखने को मिल जाएंगे और यहीं से आप इसको क्लिक करके ऑन कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे साइड बार की सेटिंग कर सकते हैं। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।